दिल्ली एनसीआर में आखिरकार मौसम अब धीमे धीमे करके बदलना शुरू हो गया है। ठंडी हवाओं की वजह से पिछले 24 घंटे के दौरान दिल्ली एनसीआर का अधिकतम तापमान 31 डिग्री सेल्सियस तक रिकॉर्ड किया गया है, जो कि दिल्ली वासियों के लिए एक राहत भरी खबर है। जी हाँ, क्योंकि दिल्ली वासी अक्टूबर में मई जून जैसी गर्मी लगातार झेल रहे थे। मौसम विभाग भी काफी चिंतित था कि आखिर अक्टूबर में 35 डिग्री सेल्सियस कैसे जा रहा है। इसकी रिसर्च के बाद आखिरकार अब दिल्ली का जो अधिकतम तापमान है वो गिरता हुआ नजर आ रहा है, जिस वजह से मौसम विभाग ने भी अब राहत भरी सांस ली है। फिलहाल आपको बता दें कि 31 अक्टूबर तक दिल्ली एनसीआर का अधिकतम तापमान 31 डिग्री सेल्सियस के नीचे जाने का भी पूर्वानुमान है। वहीं न्यूनतम तापमान की बात करें तो न्यूनतम तापमान भी 16 डिग्री सेल्सियस तक जा सकता है। वरिष्ठ मौसम वैज्ञानिक मोहम्मद दानिश के मुताबिक दिल्ली एनसीआर का अधिकतम तापमान पिछले 24 घंटे के दौरान 31 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 17 डिग्री सेल्सियस तक रिकॉर्ड किया गया है। यानी रात के वक्त अगर लोग निकलते हैं तो उन्हें कपकपी का एहसास होगा, ठंड का एहसास होगा, क्योंकि रात में तो अच्छी ठंड हो रही है, अब दिन में भी धूप हल्की होने लगी है। पिछले दो दिनों के दौरान दिल्ली एनसीआर में जो धूप है उसकी चटक कम हुई है, जिस वजह से अधिकतम तापमान 31 डिग्री सेल्सियस पर पहुंच गया है। आने वाले दिनों में दिल्ली एनसीआर में अब सर्दी दस्तक देती हुई नजर आ रही है। यानी कह सकते हैं कि 31 अक्टूबर के बाद दिल्ली एनसीआर का मौसम अचानक करवट लेगा। अच्छी ठंड के लिए दिल्ली एनसीआर के लोगों को तैयार हो जाना चाहिए, क्योंकि इस बार सर्दी देर से दस्तक देगी लेकिन देर तक रहेगी और काफी सितम सर्दी का दिल्ली एनसीआर के लोगों को इस बार झेलना होगा। मौसम केंद्र के मुताबिक इस बार अच्छी ठंड पड़ने का भी पूर्वानुमान है। हालांकि मौसम केंद्र अभी भी लगातार इसकी मॉनिटरिंग कर रहा है, क्योंकि दिल्ली के मौसम में स्मॉग यानी इन दिनों धुंध भी छाई हुई है। यही वजह है कि सुबह के वक्त छाने वाला हल्का कोहरा अभी लोगों को ना तो पता चल पा रहा है और ना ही मौसम केंद्र इसमें और धुंध में कोई अंतर अभी कर पा रहा है, क्योंकि दिल्ली एनसीआर पे प्रदूषण की चादर छाई हुई है। फिलहाल नवंबर के बाद जब मौसम में कुछ बदलाव होंगे तो कोहरे के भी दस्तक देने का पूर्वानुमान है। यानी कुल मिलाकर कह सकते हैं कि अक्टूबर का महीना अभी इसी तरह रहने वाला है। दिल्ली से अंजलि सिंह राजपूत की रिपोर्ट, local18।